Hey guys, once again you all are welcome on Backbenchers Study Hub। और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे power system protection की डिजाइनिंग में इंपॉर्टेंट रोल निभाने वाले टॉपिक्स जिनका बहुत ज्यादा यूज होता है power system protection में। तो जो टॉपिक्स आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं वो आपकी स्क्रीन पर आगे होंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि what was the requirement of power system protection की power system protection है इसकी जरूरत क्या है। तो सबसे पहले बात ही कर लेते हैं कि मान लीजिए ये मेरा एक power system है। power system है, जनरेटर होगा आप पावर जनरेट करने के लिए, और इस पावर को कंज्यूम करने के लिए लोड सेंटर होंगे। ये मेरे फीडर हैं, ये मेरी बस बार है, ये बस बार है, यहाँ पे अनदर जनरेटर है, यहाँ पे एक लोड सोर्स लगा हुआ है, सॉरी लोड सेंटर है, यहाँ पे लोड सेंटर एल वन, यहाँ पे लोड सेंटर एल टू लगा हुआ है, यहाँ पे बस बार होगा। So generally this is designing of power system. So whenever a fault occur in this system, suppose that यहाँ पे फॉल्ट अकर हो गया, और one important thing, power system जब भी पढ़ोगे आप आप हमेशा इस बात को हमेशा नोट कीजिएगा या याद रख लीजिएगा कि whenever a fault occur in the system, उस सिस्टम से जुड़े हुए जितने भी जो पाथ हैं, तो उन पाथ से जो एवरी पॉसिबल पाथ है उससे जो एंटायर अमाउंट ऑफ करंट है वो इसी लोड से, इसी फॉल्ट से फ्लो होगी। क्यों? क्योंकि इसका इंपिडेंस होता है वो मिनिमम होता है। ठीक है कि जब भी फॉल्ट अगर होगा तो जो जितनी भी पॉसिबल करंट है इस पाथ से पास होने वाली वो यहीं से फ्लो होगी। अब जब यहां से करंट फ्लो होगी तो इसके आसपास का जो एनवायरनमेंट होगा, I mean आसपास के जो डिवाइस होगी उनमें जो करंट का फ्लो होगा वो एक्सेस हो जाएगा। अब जब रेटिंग करंट से ज्यादा उसमें से करंट फ्लो होने लगेगा तो वो डिवाइस डैमेज होना शुरू हो जाएगी। तो हमारा जो power system डिजाइन जो हमने काफी लागत के बाद उसको डिजाइन किया, तो वो एक फॉल्ट की वजह से क्या हो गया, पूरा का पूरा power system डैमेज हो गया। तो इसके लिए हमें power system protection की जरूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि जो आसपास की डिवाइस है इसके, उनको प्रोटेक्ट करना हमारा पर्पज बन जाता है। तो power system protection की जरूरत क्यों पड़ी, ये कॉन्सेप्ट तो आपका क्लियर हो गया। अब now I move in the next point कि power system protection क्या है, कैसे करते हैं power system, तो how it is possible possible. So सबसे पहले इसको हम समझेंगे एक एग्जांपल की हेल्प से कि एक बकेट है, उसमें मान लीजिए किसी एक्स पर्सन है, उसने हॉट वाटर फिल कर दिया और एक दूसरा पर्सन वाई आया और उसने बिना देखे आराम से उसने अपना हाथ डाल दिया। अब जैसे ही उसने अपना हाथ अंदर डाला, सडनली उसने अपना हाथ बाहर रिमूव किया। अब इस पूरे प्रोसेस को समझते हैं पहले कि जैसे उसने हाथ अंदर डाला तो वहां का जो हॉट वाटर था उसको यहाँ की जो हाथ की जो न्यूरॉन्स थी उन्होंने सेंस किया और वो सिग्नल किसको भेजा, मस्तिष्क को, ब्रेन को वो सिग्नल भेजा और ब्रेन ने तुरंत एक्शन दिया कि remove the hand from the hot water. ठीक है, इसलिए ये प्रोसेस है वो फुलफिल हुआ। अब now I move in this power system protection designing. So power system protection designing में हमें एक ऐसी डिवाइस चाहिए जो फॉल्ट को सेंस कर सके। यहां पे हमारी जो फॉल्ट है उसको सेंस करने वाली एक डिवाइस चाहिए। दूसरी एक ऐसी डिवाइस चाहिए जो सेंस होने के बाद वहां पे उसका जो कॉन्टेक्ट है उस कॉन्टेक्ट को रिमूव कर दे। सपोज that यहाँ पे फॉल्ट अकर हुआ तो यहाँ वाले पोर्शन और यहाँ वाले पोर्शन है उसको रिमूव कर दिया ताकि जो एक्सेस अमाउंट ऑफ करंट है वो फ्लो नहीं हो और बाकी का जो power system protection है वो आराम से चलता रहे। मान लीजिए यहाँ पे एक पैरेलल फीडर की बात कर रहे हैं, यहाँ से ये हो गया, ठीक है। ये आप जब नेक्स्ट मूव करते जाओगे तो ये सारा सिस्टम आपको समझ में आता जाएगा। आप सीधे शब्दों में याद रखिएगा कि whenever a fault occur in the system तो उसके आसपास की डिवाइस को डैमेज होने से बचाने के लिए power system protection का यूज करते हैं। और power system protection में एक ऐसी डिवाइस चाहिए कि फॉल्ट है कि नहीं है उसको सेंस कर पाए, एक ऐसी डिवाइस, और दूसरी जो उसको सेपरेट कर पाए। तो ये या फिर इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन होगा तो भी अपना काम निकल जाएगा। तो बात समझ में आई कि नहीं आई? सो, इस जो सेंस करने वाले जो डिवाइस है उसको यहाँ पे टेक्निकली हम रिले बोलते हैं, ठीक है, सेंस करने वाला। और, और इस डिवाइस है उसको हम सर्किट ब्रेकर, यानी कि जो फॉल्टी पोर्शन है उसको हेल्थी पोर्शन है उससे रिमूव करता है, ठीक है। तो बात समझ में आई कि नहीं आई? अब हम रिले और सर्किट ब्रेकर है उसकी फंक्शनिंग को भी थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो अब हम एक एग्जांपल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। ये मेरी एक ट्रांसमिशन लाइन है, ठीक है। अब इसमें नॉर्मल कंडीशन में कुछ अमाउंट ऑफ I flow होता होगा, तो मैंने यहां पे रिले को इंस्टॉल कर दिया और यहां पे सर्किट ब्रेकर है, सर्किट ब्रेकर है को मैंने यहां पे इंस्टॉल कर दिया। अब फॉल्ट अकर होगा तो इस सिस्टम जो आई फ्लो हो रही है उस आई की अमाउंट में एक गजब का वेरिएशन आएगा, मतलब कि ये अमाउंट बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अब इस इंक्रीमेंट को ये रिले सेंस करती है, ठीक है। अब कैसे सेंस करती है इसके बारे में नहीं सोचने का, इस पर रिले के ऑपरेशन है उसको हम एक सेपरेट वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे। अब जैसे ही इसको सेंस किया तो इसके बाद ये सिग्नल सर्किट ब्रेकर है उसको भेजेगा कि तू ब्रेक हो जा, कि तो जैसे ही सर्किट ब्रेकर ऑपरेट होगा तो यहाँ पे एक कॉन्टेक्ट ऐसा बन जाएगी, जो ट्रांसमिशन लाइन है सेपरेट, अब जो फॉल्टी पोर्शन है वो हेल्दी पोर्शन से अलग हो जाएगी, तुम्हारी डिवाइस है वो डैमेज होने से बच जाएगी, क्योंकि इसके आसपास जो भी डिवाइस है वो डैमेज होने से बच जाएगी। तो I hope circuit breaker और रिले उसका ऑपरेशन भी आपको समझ में आ गया होगा। वन इंपॉर्टेंट थिंग, कभी भी रिले ऑपरेट नहीं होती, जो ऑपरेट होता है वो सर्किट ब्रेकर होता है। और यदि आपको हॉट वाटर वाला कॉन्सेप्ट पता है तो this relay just like और माइंड जो सेंस करता है कि something went wrong in this power system, so वो ऑर्डर देता है किसको, सर्किट ब्रेकर को, भैया तू ऑपरेट हो जा। और जैसे ही सर्किट ब्रेकर ऑपरेट होगा आपका जो फॉल्ट है वो हेल्दी, जो आपका आपका जो फॉल्टी पोर्शन है वो हेल्दी पोर्शन है उससे सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। अब एक नई प्रॉब्लम और आ गई है कि इसकी ये रिले है, ये इसका सर्किट ब्रेकर है। मान लीजिए यहाँ पे फॉल्ट अकर हुआ somewhere, fault occurs here, huge amount of current starting flow, relay sense it और सर्किट ब्रेकर not operate. हो सकता है सर्किट ब्रेकर है उसकी उम्र हो गई हो, सर्किट ब्रेकर अब बोला कि भैया मैं ऑपरेट नहीं हो रहा, मेरी उम्र हो गई, ठीक है। हो तो हो सकता है रिले को लगे कि यार मेरी उम्र हो गई अब मैं ऑपरेट नहीं हूंगा। हो सकता है कि सर्किट ब्रेकर को लगे कि यार अब मेरी उम्र हो गई मैं ऑपरेट नहीं हूंगा, वो उसने जवाब दे दिया मैं ऑपरेट नहीं हो रहा। What happens, अब हमने तो यहाँ पे ये रिले और सर्किट ब्रेकर इस माइंडसेट के साथ इंस्टॉल किया था कि जैसे ही फॉल्ट अगर होगी रिले सेंस करेगी, सर्किट ब्रेकर ओपन होगा। बट यहां पर तो कुछ समथिंग वेंट रॉन्ग, कुछ लोचा हो गया दूसरी भाषा में बोलूं तो। तो फॉल्ट अगर हुआ, अपनी रिले और पावर जो सर्किट ब्रेकर है वो ऑपरेट नहीं हुआ, सो आसपास के डिवाइस है वो डैमेज होगी। तो what the meaning of this, हमने प्रोटेक्शन सिस्टम भी लगाया और फिर भी हमारा जो power system है वो प्रोटेक्ट नहीं हो पा रहा। So there comes a concept of backup protection, concept of backup protection कि जब हम किसी पर्टिकुलर स्पेसिफिक लोकेशन पर फॉल्ट अकरेंस को सेंस करवाना चाहते हैं और उसके लिए हम रिले और सर्किट ब्रेकर लगाते हैं तो उसको हम बोलते हैं main protection. लेकिन जब कभी अपना main protection काम नहीं करता, ऐसी सिचुएशन से बचने के लिए हम हमेशा power system protection में backup protection है उसको भी कंसीडर करते हैं। तो अब आपको ये बात तो समझ में आ गई होगी कि why we need a backup protection. अब ये कैसे फंक्शन करता है इसको हम एक एग्जांपल की हेल्प से समझने वाले हैं। यहाँ पे एक जनरेटर लेते हैं power system, ठीक है। यहाँ पे एक बस बार लगी हुई है, यहाँ पे ये पैरेलल फीडर हो गए, ठीक है। यहाँ पे एक और फीडर लगा हुआ, यहाँ पे बस बार है, यहाँ पे ये जनरेटर है, ठीक है। यहाँ पे मेरा लोड सेंटर है, ठीक है। तो यहाँ पे एक प्रोटेक्शन यहाँ पे लगा दिया, एक प्रोटेक्शन यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पे लगा दिया, यहाँ पे, ठीक है, this relay. तो यहाँ पे ये रिले इंस्टॉल है इसके प्रोटेक्शन के लिए। सो, यहाँ पे पैनिक मत होना कि इतनी सारी रिले लगा दी, कैसे लगा दी, ठीक है। ये power system डिजाइनिंग का कॉन्सेप्ट है जिसको हम फर्दर लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे, इनकी लोकेशन किस प्रकार से डिफाइन की जाती है। So don't worry about these things. So generally ये जो ओवर करंट रिले होती है, ओवर करंट रिले, और ये डायरेक्शनल ओवर करंट रिले है, ये डायरेक्शनल है, ये भी डायरेक्शनल है, और ये भी आपकी डायरेक्शनल ओवर करंट है। स्टार वाली है वो सारी आपकी डायरेक्शनल ओवर करंट रिले है। ओवर करंट रिले की जब करंट अचानक से बढ़ जाती है तो ओवर करंट को सेंस करती है। डायरेक्शनल ओवर करंट रिले है वो ये डायरेक्शनल ओवर करंट रिले तभी वर्क करती है जब मान लीजिए कि जो जनरल कंडीशन है उसमें करंट इस डायरेक्शन में फ्लो होता है, लेकिन अचानक से ये करंट की डायरेक्शन रिवर्स हो गई, तो इस करंट को सेंस करने के लिए हम डायरेक्शनल ओवर करंट रिले लगाते हैं। So directional over current relay है उसको हमने डिटेल में स्टडी किया है एक अनदर लेक्चर में, ठीक है। सो तो आप इसको भी उस लेक्चर में जाके देख सकते हैं। अब now I come on the point कि which is the primary protection and which is the secondary protection या फिर backup protection, ठीक है। तो कोई भी पॉइंट चूज कर लीजिए, सपोज that ये पॉइंट मैंने चूज कर लिया, यहां पे फॉल्ट हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे फॉल्ट होगा तो जनरली देखो जो करंट का फ्लो होता है वो जनरेटर टू लोड की तरफ होती है, तो यहां से करंट फ्लो हो रही होगी, ठीक है। जनरली जो करंट होती है वो जनरेटर से लोड की तरफ फ्लो होती है, तो यहां से भी एक करंट फ्लो होगी। लेकिन जैसे ही फॉल्ट हुआ तो जितने भी पॉसिबल पाथ हैं उनसे entire amount of possible current वो यहीं से पास होने की कोशिश करेगी, तो इस ओवर करंट रिले है वो ऑपरेट हो जाएगी क्योंकि यहां से करंट है उसका फ्लो अचानक से बढ़ जाएगा। सेकेंड थिंग, जब ये करंट यहां से आ रही है तो यहां पे इसको एक कम इंपीडेंस वाला पाथ मिलेगा, तो वो यहां से यहां फ्लो होने की कोशिश करेगी। लेकिन जो जनरल जो फ्लो है करंट का वो इस डायरेक्शन में है और यहाँ पे अब करंट इस डायरेक्शन में फ्लो होना शुरू हो गई, तो ये मेरी जो डायरेक्शनल ओवर करंट रिले है वो ऑपरेट हो जाएगी, ठीक है गाइस। ये दोनों, ये रिले वन और रिले टू, दोनों के दोनों इस फॉल्ट के लिए प्राइमरी प्रोटेक्शन है या main protection है, ठीक है। अब सपोज that ये प्राइमरी प्रोटेक्शन काम ही नहीं कर रहा अपना। अब जब प्राइमरी प्रोटेक्शन काम नहीं कर रहा तो ये रिले ही नहीं है। यहां पे अज्यूम कर लीजिए कि यहां पे कोई रिले नहीं है, एक सिंपल सर्किट है, ठीक है। अब यहां से जितने पॉसिबल पाथ है उससे करंट आएगी, तो सबसे पहले यहां से करंट आएगी, ठीक है, दूसरी करंट यहां से यूं आएगी। अब यहां से आने वाली करंट है उसको हम किसी भी रिले से सेंस नहीं कर पाएंगे, तो हमें यहां पे ये क्या लगाना पड़ेगा, ओवर करंट रिले। तो यहां पे एक और बस लगाओ, ठीक है। तो यहां पे हमें एक एक्स्ट्रा ओवर करंट रिले भी रखनी पड़ेगी backup protection के पर्पज के लिए, ठीक है। सेकंड है कि रिवर्स डायरेक्शन के करंट को रोकने के लिए जब भी ये जो करंट है वो इस डायरेक्शन में फ्लो हो रही है तो यहां पे इस ब्रांच में जो करंट की अमाउंट है वो बढ़ जाएगी, तो इसकी जो ओवर करंट रिले है वो ऑपरेट हो जाएगी। तो इस फॉल्ट के कॉरस्पॉन्डिंग backup protection रिले है रिले थ्री, ये वाले, सॉरी रिले थ्री और रिले फोर। तो I hope guys primary और जो backup protection का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इस कॉन्सेप्ट है उस पर अपनी पकड़ मजबूत करने का एक ही तरीका है, खुद से कोई भी रैंडम power system है वो डिजाइन कीजिएगा और उनमें देखिए कि हर रिले को हटा के देखिए कि ये रिले ऑपरेट करना बंद कर दी तो इसके फंक्शन को कौन सी अनदर रिले है वो कंट्रोल करेगी, ठीक है। तो इस प्रकार आप backup protection और प्राइमरी प्रोटेक्शन पर अच्छे से कमांड पा सकते हैं। सो गाइस, जो पॉइंट मैंने स्टार्टिंग में आपसे बोले थे वो सारे पॉइंट मैंने डिस्कस कर दिए हैं। और if you like the content which is delivered in this lecture then please like, share and subscribe your study channel Backbencher Study Hub, because आपका एक छोटा सा सपोर्ट है वो भी हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। Thank you.